आकाश भाई, जब भी बात होती है asia cup की, इंडिया और पाकिस्तान की बात हो जाती है। श्रीलंका पिछली बार जैसे हमने कहा कि चैंपियन बना, इस बार भी अभी तक ना सिर्फ एक विनिंग स्ट्रीक पर है, बल्कि अभी जितने मैच यहां खेले हैं, क्या एक अच्छी टीम लग रही है आपको?
नहीं, अच्छी टीम है, क्योंकि देखिए हमारा तो फिर भी जो ग्रुप था ना, आ, वो इजी ग्रुप था कि उसमें पता ही था तीसरी टीम हमने नेपाल रखी है, नो डिसरिस्पेक्ट, पर फैक्ट है कि इंडिया और पाकिस्तान ने क्वालिफाई करना था। आ, जो दूसरा ग्रुप था वो था ग्रुप ऑफ डेथ, जिसमें बांग्लादेश, श्रीलंका और अफगानिस्तान। अब आपको जीतने पड़ेंगे मुकाबले, और ये टीम जीती जीती और फिर आगे की तरफ पहुंची है।
जी।
तो कमियां हैं, कमजोरियां हैं, इसमें डाउट नहीं है, पर ये team they know how to punch above their weight, तो ये हमेशा करते हैं। और ये क्योंकि मुझे लग रहा है यूज सरफेस भी होगा आज, बहुत बढ़िया बैटिंग फ्रेंडली कंडीशंस जो अभी कल दिखी थी या फिर परसों भी दिखी थी, वैसी शायद आज ना हो। और ये बेसिक गलती नहीं करेंगे, यहाँ बाबर आजम नहीं है, तो वो टॉस अगर ये जीत गए तो चुपचाप से पहले बैटिंग करेंगे, आपको दबाव में डालेंगे, वहां फिर वो महेश पथिराना, महेश तीक्षणा, वेला लागे, ये सब काम कर देंगे, ये आपको परेशान करेंगे।
बिल्कुल। जी।
तो उतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है कि आप you just turn up and you win. नहीं, श्रीलंका ऐसी टीम नहीं है।
लेकिन एक एक चीज ये भी हो रही है कि पाकिस्तान के फैंस आज सारे के सारे जो हैं वो यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आज इंडिया से ही, मतलब इंडिया जीत जाए, इंडिया को सपोर्ट कर रहे हैं कि श्रीलंका बाहर होगी तो पाकिस्तान के फाइनल में पहुंचने के चांसेस बनेंगे।
लेकिन क्या आज इंडिया की फिटनेस टेस्ट, सबसे ज्यादा जो फिटनेस है वो टेस्ट होने वाली है? क्योंकि कितना डिफिकल्ट होता है आकाश भाई जब तीन दिन आपको लगातार खेलना पड़ जाए तो।
जान निकल जाती है ऑनेस्टली, और फिटनेस टेस्ट होती है। पचास ओवर का मैच वैसे ही बड़ा लंबा होता है, और आ, मैं तो कहूँ दो back to back two T twenty खेलने पड़े तो उसमें आपके मतलब आ, हालत खराब हो जाती है। पर ये तो पचास ओवर का मैच और बहुत गर्मी होती है उधर। श्रीलंका का I remember playing in Sri Lanka, उसमें ना एक्चुअली मैं I am not kidding, T shirt तो पूरी भीग जाती है, आपकी ना ट्राउजर भी घुटने तक भीगी होती है, और आप कहते हो यार क्या कर रहे हो, इतनी गर्मी कैसे है यार, मतलब इतना पसीना निकला है कि आपने मैच शुरू किया तो आपको बहत्तर किलो थे, मैच जब खत्म हुआ तो आप सत्तर किलो पे आ गए और पानी सारा बॉडी से गायब हो गया। तो टाइम लगता है रिकवरी के लिए। इस वजह से कल एक्चुअली विजुअल्स भी थे कुछ कि भारतीय टीम ने लेट मैच खत्म किया, उसके बाद भी जाके पूल में गए। पूल में अगर आप रिकवरी नहीं करोगे, वो रिकवरी उतनी इंपॉर्टेंट है जितना वो कहते हैं जिम में जाके ट्रेनिंग करना या नेट पे जाके बैटिंग करना, वो रिकवरी इस समय तो इंपॉर्टेंट थी और आज फिटनेस टेस्ट होगी नो डाउट।
बिल्कुल, तो कपिल भाई के साथ जुड़ रहे हैं हम। कपिल भाई श्रीलंका में हैं। कपिल भाई, जो टीम इंडिया के बारे में जो अभी जो खबर आ रही है वो ये भी है कि श्रेयस अय्यर इस मैच में शामिल नहीं होंगे, अभी भी उनको इंजरी है। कोई और भी अपडेट है क्या आपके पास प्लेइंग इलेवन के बारे में?
बिल्कुल, देखिए श्रेयस अय्यर टीम होटल में ही है, वो स्टेडियम आए ही नहीं है, उनकी रिकवरी पूरी तरह नहीं हुई है। अब ऐसे में सवाल यही है कि जो आप यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं कि भारतीय टीम में बदलाव होगा क्या, कहते हैं हम यही हैं, you don't change a winning combination, you don't change a winning team.
ji.
लेकिन जैसा गर्मी जो पड़ रही है, ह्यूमिडिटी आपको बताऊं 74% के आसपास की है, तो एक बार जो पसीना शुरू होता है तो फिर रुकता नहीं है।
हम्म।
तो ऐसे में सवाल ये है कि क्योंकि सूर्य कुमार यादव आपकी वर्ल्ड कप की मिक्स ऑफ थिंग में है, मिक्स में है आपके वहाँ पे, उनको आपको खिलाना चाहिए क्या? क्योंकि आपको उनको भी टच में रखना पड़ेगा, मिक्स में रखना पड़ेगा। तो क्या किसकी जगह खिलाएंगे अगर आप खिलाएंगे तो? क्योंकि मैं आकाश से जाना चाहता हूं कि सेंचुरी बनाने के बाद कोई उसको बिठा दे बाहर तो वो तो सही नहीं है, या वो खुद भी बैठना नहीं चाहेगा। तो आप क्या ईशान किशन की जगह खिलाएंगे? लेकिन उनकी भी बारी नहीं आई थी।
हम्म।
तो सूर्य कुमार यादव को आप खिलाएंगे कि नहीं खिलाएंगे आज?
आकाश भाई आप जवाब दें इस चीज का।
नहीं नहीं, मैं मैं नहीं खिला पाऊंगा।
हम्म।
आ, खिलाने का मन बहुत करेगा और बिल्कुल ठीक बात है कपिल जी की सूर्य कुमार यादव हैं, वो विश्व कप की इस टीम का हिस्सा हैं, ओडीआई में अभी तक उन्होंने उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है, तो यहाँ पे तो वैसे भी आपने पंट ही लिया है कि बड़ा पोटेंशियल है, प्रॉमिस है, पता है ओडीआई आंकड़े साधारण है पर खिलाते हैं, तो अगर या फिर टीम में रखते हैं। पर ये ना वो वाला है, ऑनेस्टली स्पीकिंग, जब आप देखते हैं जैसे तिलक वर्मा को लिया था इस टूर्नामेंट के लिए, अभी भी टीम के साथ है, प्रसिद्ध कृष्णा को भी लिया था कि प्रपोज तो कर दिया, इतना पसंद करते हैं कि प्रपोज कर रहे हैं पर शादी नहीं करेंगे, तो कमिटमेंट नहीं है। तो ये कमिटमेंट फोबिया जो था वो नजर आया, तभी आपने उनको ना नेपाल के सामने खेलते देखा, ना पहला मैच खेलते देखा, तब तक तो टीम भी अनाउंस नहीं हुई थी वर्ल्ड कप की, पर आपने किसी को मौका नहीं दिया, तब भी मौका नहीं दिया। तो आज चाहे वो आया है एक मौका, शायद आप कर सकते हैं, पर ईशान किशन को मैं तो बिल्कुल टच नहीं करूंगा फॉर अ सिंपल रीजन कि ईशान किशन ने अभी तक नंबर पांच पर बैटिंग अच्छे से नहीं की है।
हम्म।
जब की थी तो आठवें ओवर में बैटिंग आ गई थी, आठवें ओवर में तो कई बार तीसरे नंबर वाले की बैटिंग नहीं आती, आ, तो वहां से उन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली, आ, उनका हक बनता है मतलब खेलना,
जी। जी। हम्म।
राइट।
और आ, मैं चाहूंगा कि तीस बत्तीस ओवर में बैटिंग आए उनकी एक बार, चाहे वो राहुल से पहले जाएं या बाद में जाएं, कहीं पे भी जाएं, पर बैटिंग उनकी तीस बत्तीस ओवर में आए, ऐसे दो तीन मैच हों, तब आप ये एक डिसीजन ले पाओगे कि अगर श्रेयस अय्यर फिट होते हैं या नहीं होते हैं, पर ईशान किशन मेरे वहां पे फिट हो रहे हैं, क्योंकि अभी आपके दस तो आपको दिख रहे हैं कि दस कौन है, ग्यारहवां अभी वो पुगम पुगाई चल रही है कि किसको लेके जाना है किसको छोड़ जाना है, आ, तो वो मुझे लग रहा है कि अभी भी सूर्य कुमार यादव के लिए जगह नहीं बन पाएगी।
जी। बिल्कुल, लेकिन आकाश भाई श्रेयस अय्यर के बारे में और बातें होंगी क्योंकि श्रेयस अय्यर इस asia cup में आए थे, ये बताया गया था कि उनकी इंजरी बिल्कुल ठीक है।
हम्म
अब हमें पता चलता है कि वो यहां पर जो मैच था इंडिया पाकिस्तान का, जब बड़ा मैच हो पाया, जब सुपर फोर का मुकाबला हुआ तो वहां पर बैक स्पैज्म्स आ गए। ये टीम मैनेजमेंट और ये जो जो चोट जो लगातार लग रही है, ये कितना बड़ा चिंता का विषय है टीम इंडिया के लिए, और ये कब तक सॉर्ट होगा? हम कब तक इस चीज को ही टेस्ट करते रहेंगे? क्या हम जख्मी घोड़ों को तो नहीं लेकर जा रहे?
और इसमें एक पॉइंट और कि इसमें एनसीए का कितना बड़ा रोल है। बार बार लोग कहते हैं कि वहां रिहेबिलिटेशन के लिए जा रहे हैं, रिकवरी के लिए जा रहे हैं, और उसके बाद आके फिर दोबारा
जी
हाँ।
से मतलब इंजरी रिकर कर जाती है।
हम्म नहीं नहीं, इसमें इसमें एक्चुअली ये क्वेश्चनेबल था और कई लोगों ने इस पर थोड़े सवाल भी उठाए हैं कि भाई किस तरीके का रिहैब हो रहा है जिसके अंदर आप फिट घोषित होते हैं, क्योंकि बुमराह के साथ दो बार हुआ,
हम्म। हम्म।
राइट।
फिट घोषित हुए फिर उन्होंने नाम वापस ले लिया, आ, फिर जो वहां गए वापस आके फिर वही इंजरीज भी देखने को मिली। इनफैक्ट कुछ लोगों का तो ये भी मानना है थोड़ी दबी दबी आवाज में बात करते हैं कि बुमराह की जो सर्जरी है that was delayed by about eight months. वो आठ महीने पहले करनी चाहिए थी, पर कंजर्वेटिव अप्रोच थी कि नहीं करते, देख लेते हैं। सेम विद प्रसिद्ध कृष्णा, मतलब क्योंकि उनको भी वहीं भेजा गया कि बाद में भैया तुम्हारी भी सर्जरी जरूरत है, तो वो सवाल है और I am sure उसके ऊपर अटेंशन टू डिटेल बीसीसीआई भी कर रही होगी कि कहाँ गलती रह रही है, क्योंकि जो टीम के साथ हुआ करते थे नितिन पटेल, इस समय वो एनसीए के हेड है of the medical side of things. वैसे चेयरमैन वीवीएस हैं एंड वीवीएस तो खैर बहुत ही वो बड़े कमाल के आदमी हैं, तो वो भी इस बात पे थोड़ा चिंतित होंगे कि यार हमारे यहाँ लड़के आते हैं, चलो मैंने तो स्किल देखनी है तो स्किल तो वो तैयार कर देते हैं, पर फिटनेस तो मैं नहीं कर सकता हूं। अब जो कर रहा है क्या वो काम सही से कर रहा है, अगर नहीं कर रहा है तो उसके ऊपर हंड्रेड परसेंट तबसरा होना चाहिए। और बात बिल्कुल सही है। सी आप ना हो सकता है कि थोड़े से इंफीरियर घोड़े के साथ खेल जाओ कि भाई हो सकता है वो आपका सबसे तेज घोड़ा ना वो चेतक नहीं है, आ, लेकिन चेतक अगर इंजर्ड है तो फिर वो हल्का वाला घोड़ा ना फिर भी चेतक से बेहतर है। आ, तो यहाँ पे जरूरी है कि चाहे श्रेयस अय्यर हो या जसप्रीत बुमराह हो, आप इंजरीज नहीं चाहते हैं विश्व कप के अंदर जाते हुए। The last thing that should be playing on your mind, इसकी हमारे कितने खिलाड़ियों की इंजरी का फिफ्टी फिफ्टी चल रहा है। अगर ऐसा होता है ना, मैं कहूंगा उस खिलाड़ी को आप बेशक छोड़ दीजिए, आप लेकर जाइए जो खिलाड़ी एब्सोल्युटली फिट है।
बिल्कुल।
बिल्कुल। और आकाश, एक, एक आकाश भाई मेरा ये सवाल था कि भगवान ना करे कि श्रेयस अय्यर की इंजरी ठीक ना हो, लेकिन अगर जैसे हमने देखा कि आए पहला ही मैच खेले, दूसरे मैच में इंजरी हो गई है, और अगर ये इंजरी चलती है तो हमारे पास बैकअप ऑप्शन सिर्फ सूर्य कुमार यादव है या फिर तिलक वर्मा है।
बट ऐसे में अगर जब
जी।
तो सूर्य कुमार यादव भी टेस्टेड नहीं है, मतलब जब जितना टेस्ट हुआ है वो हुए नहीं है, और तिलक वर्मा ओडीआई खेले ही नहीं है। तो इस केस के अंदर आपको नहीं लगता कि सूर्य कुमार यादव को थोड़े मौके देने चाहिए, मतलब जैसे श्रीलंका या बांग्लादेश में, तो यहाँ पे खिला के आपको टेस्ट कर लेना चाहिए कि अगर नंबर चार पे हमें केएल राहुल भी सिंस इंजरी से वापस आए हैं तो हमारे पास एक ऐसा ऑप्शन हो कि भाई ये तो खेलेगा ही खेलेगा और बढ़िया खेलेगा।
ये हमारा वीक लिंक है और इसको आप जैसे भी कोशिश करोगे ना अच्छी तरीके से एड्रेस नहीं कर पाओगे, आ, क्योंकि मैचेस बहुत सारे हैं नहीं।
हम्म।
अब मान लीजिए पाकिस्तान वाला ही मैच हो गया जो कल खत्म हुआ, आज ही खत्म हुआ, कल खत्म हुआ, जब भी खत्म हुआ, दो तीन दिन चला था मैच वो, आ, तो उसमें भी अगर आपने पांच नंबर पे किसी को रखा तो ये गारंटी तो नहीं है कि पांच की बैटिंग आती है, तो नहीं आई ईशान की बैटिंग।
कल कल ही हो गया था।
तो आप करते रहो अपने जहन में कि हम ना ईशान को ट्राई कर रहे हैं, हम ना तीस ओवर में उनको देखना चाहते हैं कि कैसा खेलेंगे। अब खेल चलता नहीं है वैसे आपकी मर्जी से, दो ही खिलाड़ी आउट होते हैं, उसको मौका नहीं मिलता। अब उसको मौका नहीं मिल रहा तो अब उसको कहीं यार उसको छोड़ देते हैं, आप सूर्या को खिलाते हैं क्योंकि सूर्या को हम शायद मौके दे पाएंगे, तो वो फिर आप ईशान को अंडर कुक छोड़ जाओगे। इसके बाद तीन मैच है आपके ऑस्ट्रेलिया के सामने, वो भी अच्छी पिचेस के ऊपर होंगे। तो ये अनफॉर्चुनेट है कि आपका एक वीक लिंक, वो ग्यारह में से एक होल जो है ना, आप उसको पूरी तरह से प्लग नहीं कर पाएंगे, ये बात सच्चाई है।
बट बट ऐसे में फिर क्या रोटेशन उतनी ज्यादा ही जरूरी हो जाती है कि जैसे पाकिस्तान के भी प्लेयर्स हैं इंजर्ड हो रहे हैं, दो इतने मेन प्लेयर्स अभी इंजर्ड होके वापस जा रहे हैं, और इंडिया में भी अभी हमें देखना है कि अगर शमी भी ट्राइड एंड टेस्टेड नहीं है, बुमराह वापसी कर रहे हैं, क्या उनको भी बीच में मिक्स ऑफ थिंग्स में लाना चाहिए, ट्राई कराना चाहिए?
नहीं, फास्ट बॉलर्स को तो आप करा भी सकते हैं एक्चुअली, क्योंकि फास्ट बॉलर का एक हमने पहले भी चर्चा की थी कि it's not about one ball. उसने दस ओवर डाले, रिदम आ गया, विकेट आज नहीं मिली कल मिली जाएंगी, so that's not a problem. आपने उनको नेपाल के खिलाफ खिला भी दिया था, uh, तो शामी तो मैच खेले हैं और शामी अभी तक वैसे भी रेगुलर क्रिकेट खेलते आए हैं। शामी को कोई इंजरी की कंसर्न नहीं है, उनको फॉर्म का भी कंसर्न नहीं है।
राइट।
इन बाकी हमारे जो बल्लेबाज हैं, चाहे वो रोहित हो या कोहली हो, इन्होंने अगस्त में ब्रेक लिया था, तो इनमें से कोई खेला ही नहीं था,
हम्म।
जी।
तो इनको तो आज आपको खिलाना ही पड़ेगा क्योंकि अब एक महीने तो क्रिकेट खेलोगे अगर वर्ल्ड कप खेलना है तो।
रिदम।
और बाकी जो लोग थे वो इंजर्ड थे, अब वो इंजर्ड जो लोग थे वो ना तो अगस्त में खेले ना वो खेले थे जुलाई में। अब उनको आपको खिलाना है, चाहे वो श्रेयस अय्यर हो या के राहुल हो। अब ऐसे में अगर नहीं मिलता है पूरा मौका सूर्य कुमार यादव को, या फिर नहीं मिलता है पूरा मौका ईशान किशन को, या फिर तिलक वर्मा अगर मान लीजिए वो विश्व कप का हिस्सा ही बन जाए, वाइल्ड कार्ड एंट्री हो जाए, तो आई मीन अब क्या कर क्या सकते हो आप इसके बारे में?
जी।
आप कर कुछ नहीं सकते हो, सिर्फ परेशान हो सकते हो, पर उसका मतलब परेशानी से हल तो नहीं निकलने वाला।
बिल्कुल, तो इंडिया श्रीलंका के बीच ये जो सुपर चार का जो मैच होने वाला है, जो थोड़ी देर में शुरू होगा, उसमें टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन क्या होगी ये तो हमें थोड़ी देर में पता चलेगा।
Zee News.